नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak का खास शो। Dhanteras के शुभ मौके पर आप सभी को ही बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन सोना 2023 में रिकॉर्ड स्तर तो छू गया, आने वाले समय के लिए क्या आउटलुक है? क्या सोने की चाल और तेज होगी, क्या चांदी की चमक और तेज होगी? इसी को जानने के लिए अनुज गुप्ता जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं, एचडीएफसी सिक्योरिटीज के कमोडिटी करेंसी हेड। अनुज जी नमस्कार, स्वागत है आपका BIZ Tak पे। अनुज जी, सब चाहते थे कि गोल्ड थोड़ा सस्ता मिल जाए, लेकिन ये जो परिस्थितियां हो गई है ना, ये जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स हावी हैं, इसके कारण गोल्ड रिकॉर्ड स्तरों पर पहुंचता हुआ नजर आया। एक तो ये बताएं कि अभी तक का ट्रेंड क्या बताता है, क्या Dhanteras के मौके पर गोल्ड किसी ने खरीदा हो, पिछले पांच साल का ट्रैक रिकॉर्ड क्या बताता है, क्या उसको प्रॉफिट हुआ? मैं कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ की बात कर रहा हूं, गोल्ड का ट्रेंड क्या इक्विटी मार्केट से बेहतर है Dhanteras के मौके पर खासतौर पर?
अरे जी, सबसे पहले तो आपको और आपके सभी व्यूअर्स को दीपावली Dhanteras की हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए, अगर आपको ध्यान होगा लास्ट ईयर भी हमने शो किया था, तब उस टाइम गोल्ड का भाव करीबन पचास हजार के आसपास था। हमने कहा था कि उस टाइम पे गोल्ड का भाव आपको साठ से बासठ हजार आता हुआ दिखाई देगा, तो वो लेवल्स इस दिवाली पर अचीव होते हुए दिखे हैं। इनफैक्ट सिल्वर करीबन सत्तावन हजार के आसपास था, हमने कहा था कि अट्ठावन अठहत्तर हजार तक सिल्वर के भाव जाते हुए दिखाई देंगे और करीबन हमने देखा कि रिसेंटली सिल्वर ने अठहत्तर हजार का भाव टेस्ट किया है। तो मोमेंटम अगर आप देखेंगे तो पिछले साल से मुकाबले काफी अच्छा रहा। अगर आप पिछली दिवाली से लेकर अभी तक दिवाली तक की बात करेंगे तो करीबन बीस परसेंट के आसपास गोल्ड सिल्वर ने रिटर्न्स दिए हैं। तो मोमेंटम वाइज अगर आप देखेंगे तो गोल्ड और सिल्वर में काफी अच्छा टर्न अराउंड आता हुआ देखा है। जो इंटरेस्ट है लोगों का वो यहाँ बढ़ता हुआ दिखाई दिया। इनफैक्ट अगर आप पिछले पांच सालों की बात करेंगे तो करीबन फोर्टी परसेंट से ज्यादा के रिटर्न हमने गोल्ड सिल्वर में आते हुए देखे हैं। अगर आप लो से बात करेंगे तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट से ज्यादा की मूवमेंट हमने गोल्ड सिल्वर में आती हुई देखी है। कंपाउंडेड भी अगर आप देखेंगे तो करीबन दस से बारह परसेंट के आसपास के मूवमेंट जो है वो गोल्ड सिल्वर में आते हुए दिखाई दिए। तो momentum wise, return wise gold ने निफ्टी को बीट किया है कहीं ना कहीं। बट हाँ, डेफिनेटली क्योंकि प्रोडक्ट एक ऐसा है जिसको आप अपने पोर्टफोलियो में अगर रखते हैं तो as a hedge against uncertainty, hedge against inflation. और हमने देखा कि जो पिछला साल था उसमें हमने इन्फ्लेशन भी बढ़ता हुआ देखा, हमने यूएस का इन्फ्लेशन चालीस साल के हाइस पे आता हुआ देखा, हमने अनसर्टेनिटी देखी, रशिया यूक्रेन वॉर चल ही रहा था, ऐसे में इसराइल हमास का वॉर आते हुए देखा। इंटरेस्ट रेट जो सबसे बड़े हमेशा से इसके लिए चैलेंजिंग रहे हैं, तो हमने देखा कि जो इंटरेस्ट रेट थे वो कंटिन्यूस बढ़ते हुए दिखाई दिए। यूएस के अंदर इंटरेस्ट रेट जीरो से लेकर पांच परसेंट बढ़ते हुए दिखाई दिए। तो जितने भी फैक्टर हम गोल्ड के लिए मानते थे वो सभी फैक्टर हमने दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में आते हुए देखे और उसकी वजह से हमने देखा कि गोल्ड सिल्वर के अंदर जो मोमेंटम था वो पॉजिटिव रहा। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो सेंट्रल बैंक्स की जो खरीदारी है वो मार्केट में आती हुई दिखाई दी, फिजिकल फॉर्म में जो खरीदारी है वो यहाँ पर आती हुई दिखाई दी। ईटीएफ की तरफ से थोड़ा सा हमने देखा कि इंटरनेशनल मार्केट में थोड़ा सा कूल ऑफ रहा, बट डोमेस्टिक मार्केट में अगर आप बात करेंगे इंडियन पर्सपेक्टिव से तो गोल्ड ईटीएफ और सिल्वर ईटीएफ की डिमांड यहाँ पे बढ़ती हुई दिखाई दी। करीबन सात सौ टन के आसपास गोल्ड जो है वो ईटीएफ में ऐड होता हुआ दिखाई दिया। तो मोमेंटम वाइज अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल जो सेंटिमेंट रहा डिमांड पर्सपेक्टिव से वो गोल्ड सिल्वर में कंटिन्यूस हमने इस साल आते हुए देखा।
तो सर सभी सेंट्रल बैंक्स को गोल्ड ही खरीदना है क्या? परिस्थिति इतनी नाजुक बनी हुई है क्या हर कंट्री को गोल्ड ही खरीदना है? इस साल भी क्या गोल्ड की कीमतें और तेज होंगी? ये तो बड़ा महंगा हो गया सर, ये किसी के हाथ लग नहीं रहा। सब चाहते हैं सस्ता मिले और भारत में तो सभी चाहते हैं कि थोड़ा सस्ता मिल जाए गोल्ड। तो Dhanteras के मौके पर आप क्या बोलेंगे, क्या गोल्ड आने वाले समय के लिए सस्ता होगा, रुक जाएं अभी, या फिर अभी कोई चांस नहीं है सस्ता होने का?
देखिए, गोल्ड सिल्वर में एक बात हमने देखी है कि जब जब इसके भाव बढ़ते हैं तो उतना ही बाइंग इंटरेस्ट मार्केट में देखा जाता है। जब गोल्ड सिल्वर के भाव करेक्ट होने स्टार्ट होते हैं तो लोग रुक जाते हैं, जैसे ही भाव बढ़ने स्टार्ट होते हैं तभी इसमें खरीदारी देखने को मिलती है। और हमें लगता है कि जिस तरीके का ट्रेंड बना है और जिस तरीके के इश्यूज हम देख रहे हैं ग्लोबल लेवल पर, इन्फ्लेशन लेवल पर या अनसर्टेनिटी के लेवल पर, तो हमें लगता है कि अभी भी जो रन रनअप है गोल्ड सिल्वर में वो कंटिन्यू रह सकता है। देखिए, डेफिनेटली धीरे धीरे ये क्योंकि लग्जरी प्रोडक्ट है तो वो जो रीच है लोगों की वो बढ़ती आ रही है, मगर उसके बावजूद भी अगर आप देखेंगे तो जो लोगों की खरीदारी है वो हमेशा से बम्पर देखने को मिलती है। तो मुझे लगता नहीं है कि कोई ऐसा बड़ा इशू जो है गोल्ड में आपको रेट से कंपैरिजन में होता हुआ दिखता है, क्योंकि पहले अगर आप देखेंगे तो पहले लोग 22 कैरेट की ज्वेलरी को यूज कर रहे थे, आज अगर आप देखेंगे तो लोगों ने धीरे धीरे 18 कैरेट, 14 कैरेट, 16 कैरेट की ज्वेलरी को यूज करना चालू कर दिया है। तो गोल्ड के भाव से कोई इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है। हालांकि जो डिनोमिनेशन हैं, जो क्वालिटी है, उसमें थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज होता हुआ दिखाई दिया अगर आप फिजिकल फॉर्म्स में बात करें, बट उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो सोवरेन गोल्ड बॉन्ड मार्केट में आया है, गोल्ड ईटीएफ मार्केट में आया है, एमसीएक्स का गोल्ड पेटल कॉन्ट्रैक्ट मार्केट में है, एमसीएक्स का सिल्वर मिनी कॉन्ट्रैक्ट मार्केट में है। तो डिनोमिनेशन बहुत सारे आ गए हैं। पहले खाली फिजिकल फॉर्म था, अब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ज्यादा आ गए हैं। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो लोग हैं वो एसआईपी फॉर्म में भी slow and steady lower lower denomination में खरीदारी कर रहे हैं, तो उतना इंपैक्ट कॉस्टिंग से नहीं पड़ा है। बट हाँ, डेफिनेटली रेट महंगा हुआ है, जो कि एक रीजन भी है और लोग उसका फायदा भी उठा रहे हैं। और जो रीजंस हैं वो मुझे लगता है कि आगे भी अगले साल भी एक्सटेंड होते हुए दिखाई देंगे।
सर ये तो बाजी पलट गई, हम तो ये समझ रहे थे और इतिहास भी यही बता रहा था कि इक्विटी में ज़्यादा पैसा बनता है, गोल्ड में बनता है कम, लेकिन ये जब जब नीचे आया एकदम से लपका गया। गोल्ड में तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग खरीदारी हो रही है। अब गोइंग फॉरवर्ड क्या फैक्टर्स हैं? ये तो आपने बताया कि पिछले फैक्टर्स जिन्होंने गोल्ड को यहाँ तक पहुंचा दिया रिकॉर्ड स्तरों तक, ये इस साल अगले Dhanteras के लिए पूछ रहा हूँ, क्या लक्ष्य है आपका गोल्ड के ऊपर और क्या फैक्टर्स हैं जो यहाँ से भी गोल्ड की कीमतों को ड्राइव कर सकते हैं?
देखिए, मेजर फैक्टर तो है यूएस का जो इंटरेस्ट रेट है, उन according to FOMC they will cut interest rate two times. तो उन्होंने बोला कि दो बार इंटरेस्ट रेट कट करेंगे। पॉसिबली दे आर लुकिंग की जो इंटरेस्ट रेट है उसको दो परसेंट पे लेकर आए, तो वो थोड़ा सा एक डाइसी माहौल हो सकता है। बट उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो जिस तरीके से बॉन्ड यील्ड में कूल ऑफ देखने को मिला, डॉलर इंडेक्स थोड़ा नीचे आता हुआ दिखाई दिया है, साथ में अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो जियोपॉलिटिकल टेंशन है वो अभी भी ऑन द पेज है, वहां पर कोई कूल ऑफ देखने को नहीं मिला। तो ये जो फैक्टर है ये काफी इंपॉर्टेंट है और हमें लग रहा है कि आगे चलकर ये जो चीजें हैं ये आगे एस्केलेट होती हुई दिखाई देंगी। और इन्फ्लेशन का जो कंसर्न है वो इतना छोटा नहीं है, वो जल्दी से सॉल्व होता हुआ दिखाई दे, इट विल टेक टाइम. और जो सेंट्रल बैंक की खरीदारी है जो कि हर पेज पर, इवन अगर आप देखेंगे तो रिसेंटली करीबन चाइना सेंट्रल बैंक ने करीबन तेईस टन के आसपास गोल्ड को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। तो इकोनॉमिक्स की तरफ से गोल्ड को ऐड करना ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है और हमें लग रहा है कि जिस तरीके का डिमांड है उससे काफी हद तक आगे गोल्ड के प्राइस इन्फ्लुएंस होंगे। तो अगर हम नेक्स्ट दिवाली या Dhanteras तक की बात करें तो हमें लगता है कि गोल्ड का भाव अगर आप देखेंगे तो करीबन पैंसठ हजार से लेकर सड़सठ हजार तक के लेवल को टेस्ट कर सकता है। वहीं अगर हम सिल्वर की बात करें तो अठहत्तर हजार से लेकर अस्सी हजार तक के लेवल आपको सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं। इंटरनेशनली हम देख रहे हैं कि दो हजार डॉलर के आसपास मूव कर रहा है। एक्सपेक्टेड है कि दो हजार अस्सी, इक्कीस सौ डॉलर तक के लेवल आपको गोल्ड में देखने को मिले और सिल्वर भी पच्चीस से लेकर छब्बीस डॉलर तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ऑप्टिमिस्टिक व्यू है और जैसा कि हमने देखा कंटिन्यूस एक अच्छा बुल रन यहाँ पे कंटिन्यू चल रहा है, तो वो आगे भी एक्सटेंड होता हुआ दिखाई देगा।
सर, शादियों में बहुत खपत होती है गोल्ड की, डिमांड तो सबसे ज़्यादा वहीं पर ही होती है, तो फिर अभी कोई चांस है कि गोल्ड थोड़ा नीचे आ जाए? ये मैं फिजिकल फॉर्म में पूछ रहा हूँ कि जिसको जिनको भी फिजिकल फॉर्म में लेना है गोल्ड, क्या कोई ऐसा संकेत है कि नियर टर्म में एक बार डिप मारेगा तो मौका मिल जाएगा, जो जो आपने टारगेट दिया वहाँ तक तो बहुत ही महंगा हो जाएगा?
देखिए, अगर आप जस्ट तीन महीने पीछे चलते हैं तो गोल्ड करीबन इकसठ हजार से सत्तावन हजार लगाया था इसने तीन महीने में नीचे आने में, और जस्ट छह अक्टूबर से इसने बढ़ना स्टार्ट किया और महज बीस दिनों में इसने वापस इकसठ हजार का लेवल टेस्ट किया। चांदी करीबन तेरह हजार पॉइंट नीचे आई थी अपने हाई से तीन महीनों में, जस्ट उसने बीस दिनों में करीबन आठ हजार पॉइंट की रिकवरी करी। तो डिप नीचे आएगा, डिप आने में कोई इशू नहीं है, डिप नीचे आ सकता है, जैसे कि हमने देखा था पीछे भी, तो दो तीन हजार की डिप जो है वो गोल्ड में आपको देखने को मिल सकती है, चार से पांच हजार की डिप आपको सिल्वर में देखने को मिल सकती है। तो वो जो डिप्स आएंगे वो अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी और ऐसे में आपको तुरंत एक अच्छा जो बाउंस बैक है वो आपको देखने को मिलेगा। तो जो बढ़ने की स्पीड होगी वो गिरने से मल्टीपल ज्यादा होगी। तो हमें ये देखना है कि जो गोल्ड का प्राइस अगर हम सपोर्ट लेवल की बात करें तो हाँ, अगर गोल्ड का भाव नीचे सत्तावन हजार के आसपास तक डिप लेता है तो वो एक अच्छा बाइंग लेवल होगा। वही अगर हम सिल्वर की बात करें तो सिल्वर भी अगर तिरसठ हजार चौसठ हजार तक डिप लेती है तो वो एक अच्छा बाइंग लेवल होगा। तो हमको ये लेवल जो है वो माइंड में रखने हैं, जब भी वो डिप ले तो वहां पर खरीदारी करनी, क्योंकि जो बाउंस बैक आता है गोल्ड सिल्वर में बहुत शार्पली बाउंस बैक आता है।
सर, ये अभी ग्लोबल रिसेशन की बातें हो रही थी 2023 में और बहुत ही ज़्यादा सेंट्रल बैंक्स भी कह रहे थे कि रिसेशन आएगा, रिसेशन एक तरीके से आ ही गया, यूरोप में भी और अमेरिका में भी जिस तरीके का स्लो डाउन देखने को मिला, और ऊपर से ये जो युद्ध की स्थिति पैदा हो गई पहले रूस और यूक्रेन के बीच में और उसके बाद खाड़ी देशों में, तो ऐसी स्थिति में एक तो रिसेशन का फियर, ऊपर से एक जियोपॉलिटिकल टेंशन, क्या इंडस्ट्रियल स्लो डाउन के संकेत नहीं है और क्या वो चांदी के प्राइसेस को इफेक्ट नहीं कर सकते, या फिर चांदी इस साल भी रिकॉर्ड मार देगी?
देखिए, यहाँ पर मैं चाइना को ऐड करना चाहूंगा। अभी हमने लास्ट क्वार्टर के जीडीपी देखा जहां पर उनका करीबन 5.8 के आसपास जीडीपी आता हुआ दिखाई दिया, जो कि पिछले के मुकाबले 5.2 एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो एक अच्छा एक परफॉर्मेंस रहा।
चाइना स्टिमुलस पैकेज लेने की बात कर रहा है, तो वो भी एक पॉजिटिव पॉइंट है। और मुझे लगता है कि चाइना अब जो है एक बॉटम आउट होता हुआ इकोनॉमी दिख रहा है। तो जैसे चाइना बॉटम आउट होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पूरा एक साल हो गया है चाइना को, तो चाइना अब डेफिनेटली एक रिकवरी पेस पर है। और रिसेंटली हमने अभी जो एफओएमसी की स्टेटमेंट थी उसमें भी हमने ये देखा कि एफओएमसी ये कह रहा है कि जो उनकी जॉब जॉब डेटा है वो काफी पॉजिटिव आते हुए दिखाई दिए हैं, बैंकिंग सिस्टम उनका सुधरता हुआ दिखाई दिया है, इकोनॉमी रिवाइवल मोड पे है। तो it will take time, but हाँ, जिस तरीके की कमेंट्री हम देख रहे हैं एफओएमसी मेंबर्स या चाइना से, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि जो इकोनॉमी है वो अच्छे पॉजिटिव पॉइंट में है। तो ये जब इकोनॉमी रिकवरी पॉइंट में आती है तो ऐसे में आपकी जो कंजम्पशंस हैं, जो आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर डिमांड है, वो आपकी यहाँ बढ़ती हुई दिखाई देती है। तो ऐसे में जो आपका बेस मेटल है, जो आपका इंडस्ट्रियल मेटल है, वो सबसे पहले रिवैम्प होता है। और हम देख रहे हैं पिछले एक साल में अगर हम गोल्ड को हटा दें तो ना तो बेस मेटल में कोई ज्यादा बड़ा मूव देखने को मिला, ना ही चांदी में उतना बड़ा मूव देखने को मिला है। अगर आप जनवरी से लेकर अभी तक देखेंगे तो गोल्ड करीबन दस परसेंट के आसपास मूव किया है। वहीं अगर आप चांदी को देखें तो चांदी ने सिर्फ चार से पांच परसेंट का मूवमेंट दिया है। तो बेस मेटल और इंडस्ट्रियल मेटल से कोई खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिली। तो ऐसे में मुझे लगता है कि चाइना यहाँ पे काफी बड़ा रोल प्ले करेगा और चाइना से जैसी ही रिकवरी हम देखेंगे तो सबसे पहले इंपैक्ट आपको बेस मेटल में और इंडस्ट्रियल मेटल में देखने को मिलेगा। तो अगर आप कंपैरिजन पूछे तो मुझे लगता है कि जो सिल्वर है वो एज कंपेयर गोल्ड के अच्छा मूव दिखा सकता है। और हमने देखा भी था कि गोल्ड सिल्वर ने करीबन अठहत्तर हजार तक के लेवल टेस्ट किए थे। तो आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि अगला साल जो है वहां पर जो सिल्वर है चाइना की वजह से, इंडस्ट्रियल मेटल की वजह से आपको अगेन एक अच्छा बाउंस बैक आते हुए दिखाई देगा और अस्सी हजार तक का लेवल हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपको सिल्वर में दोबारा देखने को मिल सकते हैं।
तो रिकॉर्ड स्तरों पे पहुंच जाएंगे सोना चांदी। ये हम ना इक्विटी मार्केट में, आप तो इक्विटी मार्केट में ट्रैक करते हो, तो थोड़ा डर घबराहट इसलिए होती है कि इलेक्शंस नज़दीक हैं, 2024 के इलेक्शन, तो उसका असर कुछ सोने चांदी भी पड़ता है सर। हिस्टोरिकली कैसा परफॉर्म करते हैं precious metals just before elections and post elections?
देखिए, थोड़ा सा स्टेबल मार्केट होता है इलेक्शंस के टाइम पे, क्योंकि स्पेंडिंग्स होती है वो अदर एसेट क्लास में चली जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो खर्चे होते हैं, जो पॉलिटिकल पार्टी के एक्सपेंसेस होते हैं, वो सब कहीं ना कहीं अलग चीजों में चली जाती है। तो बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं उसके बाद जो इकोनॉमी का रिवाइवल होता है that is on come on the investment side, क्योंकि गोल्ड सिल्वर खाली एक अनसर्टेनिटी का माहौल का नहीं है, गोल्ड सिल्वर कोई इन्फ्लेशन के उसमें नहीं है, बट हाँ ये एक इन्वेस्टमेंट का पॉइंट भी है। तो लोगों को जब भी अच्छा पैसा बनता है, जब भी लोगों को एक चीज दिखती है तो वो लग्जरी आइटम की तरफ जाते हैं। तो आप देखेंगे कि जब भी आदमी के पास एक्स्ट्रा पैसा आता है, जब भी आदमी के पास कुछ अर्निंग्स बढ़ती हैं, तो वो जनरली लग्जरी आइटम की तरफ जाता है। और लग्जरी आइटम में ऐसी स्टेबल आइटम आती है जैसे गोल्ड हो गया, गोल्ड के कॉइन्स हो गए। तो इनफैक्ट अगर आप कंपेरिजन करेंगे तो पिछले दो तीन सालों में ज्वेलरी के मुकाबले गोल्ड के कॉइन्स में, गोल्ड के बार्स में काफी अच्छा इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। तो मुझे लगता है कि इलेक्शन के टाइम में हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको स्टेबल मार्केट देखने को मिले, बट हाँ जो ग्लोबली इन्फ्लेशन है वो यहाँ पर काफी रोल प्ले करेगा और इलेक्शंस के बाद आपको अगेन मार्केट में मोमेंटम आता हुआ दिखाई देगा।
मैं ये पूछना चाहता था आपसे कि कॉस्ट ऑफ होल्डिंग गोल्ड और सिल्वर ये एक आम आदमी के लिए बहुत ज़्यादा होती है, फिजिकल फॉर्म में कितना इकट्ठा कर लेंगे, बैंक के लॉकर में रखना पड़ेगा, तो क्या कुछ विकल्प हैं और पोर्टफोलियो का कितना हिस्सा गोल्ड और सिल्वर में इस साल रखें?
देखिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जो कॉस्ट ऑफ है वो थोड़ी ज्यादा रहती है, क्योंकि अगर आप ज्वेलरी फॉर्म में ले रहे हैं तो आप मान के चलिए कि वो तो डेड एसेट हो गया, क्योंकि ज्वेलरी जनरली बेची नहीं जाती है, ज्वेलरी हम उसको कंज्यूम करने के लिए रखते हैं। बट हाँ, अगर आप इसको कॉइन्स के फॉर्म में ले रहे हैं, इनफैक्ट अगर आप बार के फॉर्म में ले रहे हैं तो वो एक अच्छा ऑप्शन होता है जिसमें आप उसको दोबारा रीसेल कर सकते हैं। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट पर्पज से करना है, ज्वेलरी की डिमांड नहीं है, तो आप गोल्ड बार ले सकते हैं। In fact gold sovereign gold bond जो कि काफी अच्छा इंपैक्ट है, और आप देखेंगे तो करीबन 2800 के आसपास सोवरेन गोल्ड बॉन्ड लॉन्च हुआ था। आज जो उसका भाव है करीबन आप देखेंगे करीबन अट्ठावन सौ उनसठ सौ के ऑलमोस्ट तीन गुना मैं बोलूंगा कि यहाँ पर प्राइस हो गए हैं इसके। तो वो एक अच्छा ऑप्शन है जिसको आप ले सकते हैं। गोल्ड ईटीएफ जो आपके इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंजेस पर अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। ये तो बेटर ऑप्शन है कि एमसीएक्स का जो कमोडिटी है, एक्सचेंजेस है, गोल्ड मिनी कॉन्ट्रैक्ट है, गोल्ड गिनी कॉन्ट्रैक्ट है, गोल्ड पेटल कॉन्ट्रैक्ट है, जिसमें आप कम मार्जिन देकर अपने डीमैट फॉर्म में भी अकाउंट ओपन करके, डीमैट अकाउंट ओपन करके भी आप अपने उसमें एक्यूमुलेट कर सकते हैं। सिल्वर मिनी, सिल्वर माइक्रो के कॉन्ट्रैक्ट भी, तो डिनोमिनेशंस बहुत सारे हैं, तरीके बहुत सारे हैं। अगर आपको ज्वेलरी नहीं लेनी है, क्योंकि ज्वेलरी इज पहले था ज्वेलरी लास्ट ऑप्शन था, तो अब ज्वेलरी के अलावा बहुत सारे ऑप्शन है जिसको आप रीसेल करके या इन्वेस्टमेंट के तौर पे ले सकते हैं। तो फिजिकल में बार अवेलेबल है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आपको अगर लंबी अवधि करनी है तो सोवरेन गोल्ड बॉन्ड है, आपको शॉर्ट टर्म के लिए लेना है तो आपके पास एमसीएक्स का कॉन्ट्रैक्ट है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है, ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट भी यहाँ पर आ गए हैं जो कि काफी अच्छी रोल प्ले करते हैं और हमने काफी अच्छे वॉल्यूम्स ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट में आते हुए देखे एमसीएक्स के थ्रू। तो ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम काफी इंटरेस्ट देख रहे हैं लोगों का, तो ट्रेडिंग करनी है तो डेफिनेटली एक्सचेंजेस है हमारे पास, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सोवरेन गोल्ड बॉन्ड है।
राइट, तो अनुज जी ये तो बात समझ में आ गई कि गोल्ड के ऊपर आपका पॉजिटिव आउटलुक है, एच डी एफ सी सिक्योरिटीज़ का पॉजिटिव आउटलुक है 2024 के लिए, और ये हो सकता है गोल्ड और सिल्वर नए रिकॉर्ड लेवल्स अगले साल हासिल करते हुए नजर आए। बहुत शुक्रिया अनुज जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। Dhanteras और दीपावली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं।
Thank you Rajesh जी, आपको भी।
Thank you sir.
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।